export बैन के बावजूद एक बार फिर क्यों बढ़ने लगा प्याज का दाम? आइए जानते हैं। केंद्र सरकार ने प्याज का export इसलिए बैन किया था ताकि घरेलू मार्केट में उपलब्धता बढ़े और उसका दाम नियंत्रण में रहे। लेकिन अब जब इस आदेश को एक महीने होने को है, तब बाजार में एक बार फिर तेजी दिखने लगी है। जबकि export बैन के तुरंत बाद और उसके दूसरे सप्ताह में प्याज के दाम काफी गिर गए थे। निर्यात बंदी के तुरंत बाद जहां महाराष्ट्र की मंडियों में एक से पाँच रुपए किलो के निचले स्तर पर इसका न्यूनतम दाम आ गिरा था, वहीं तीन जनवरी को अब इसका न्यूनतम दाम 500 से लेकर 1500 रुपए प्रति क्विंटल तक पहुंच गया था। अधिकतम दाम 2000 से 3500 रुपए क्विंटल तक पहुंच गया था। आखिर इसकी वजह क्या है कि export बैन के बाद दाम गिरकर फिर उठने लगे? किसानों के लिए यह अच्छे संकेत दिखाई दे रहे हैं। बाजार के जानकारों का कहना है कि इसके पीछे एक वजह यह है कि किसान फसल थोड़ी रोककर मंडी में ले जा रहे हैं, जिससे आवक कम हुई है। हालांकि खरीफ की फसल बहुत ज्यादा दिन तक वो नहीं रोक पाएंगे, क्योंकि यह स्टोर करने लायक नहीं होती। एक और वजह ट्रकों की हड़ताल को बता रहे हैं, क्योंकि इसकी वजह से सप्लाई ब्रेक हुई है। वैसे सरकार की कोशिश है कि किसी भी कीमत पर लोकसभा चुनाव तक प्याज का दाम न बढ़े, क्योंकि दाम बढ़ेगा तो इसका चुनाव परिणाम पर असर दिख सकता है। केंद्र सरकार ने 7 दिसंबर को देर रात प्याज export पर बैन लगा दिया था। इसके खिलाफ किसानों और एक्सपोर्टरों में सरकार के खिलाफ नाराजगी है। इसको लेकर के महाराष्ट्र की राजनीति भी गर्म है। विपक्ष किसानों के साथ खड़ा नजर दिख रहा है, जबकि सत्ता में बैठे नेता सिर्फ यह बात कह रहे हैं कि वह वाणिज्य मंत्री पीयूष गोयल से मिलकर मामले का समाधान करवाएंगे, लेकिन उनके मिलने जुलने का कोई असर नहीं दिखाई दे रहा है। अगस्त 2023 से ही सरकार की कोशिश यही हो रही है कि किसी भी तरह से प्याज का दाम नहीं बढ़े। इसके लिए उन्होंने पहले प्याज पर 40 परसेंट export ड्यूटी लगाई, उससे भी बात नहीं बनी तो 800 डॉलर प्रति मीट्रिक टन का न्यूनतम निर्यात मूल्य तय किया, उससे भी बात नहीं बनी तो export पर ही बैन लगा दिया। सोलापुर की अकलुज मंडी में 3 जनवरी को सिर्फ 440 क्विंटल प्याज की आवक हुई, जिसकी वजह से न्यूनतम दाम 500, अधिकतम 2800 जबकि मॉडल price 1800 रुपये रहा। कोल्हापुर मंडी में 6944 क्विंटल प्याज बिकने आया। यहां न्यूनतम दाम 500, अधिकतम 2600 और मॉडल price 1400 रुपये प्रति क्विंटल रहा। महाराष्ट्र एग्रीकल्चरल मार्केटिंग बोर्ड के अनुसार सतारा में 3 जनवरी को न्यूनतम दाम 1000, अधिकतम 3500 और मॉडल price 2250 रुपये क्विंटल रहा। लासलगांव मंडी में 17,470 क्विंटल प्याज की आवक हुई। यहां न्यूनतम दाम 800, अधिकतम 2100 और मॉडल price 1970 रुपये प्रति क्विंटल रहा। Bureau report, Market Times TV.